नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exam tak यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग आपको 2 जून के इंपॉर्टेंट सभी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस करवाने वाले हैं। साथ में आपको जनरल नॉलेज का एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा, यानी आपका स्टैटिक्स जीके भी इससे इंप्रूव होगा एंड करंट अफेयर्स के सभी क्वेश्चन करवाने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक सवाल भी पूछूँगा इसी क्विज से रिलेटेड, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आपको हर नया नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये best GK and current affair channel है, जल्दी से सबके साथ शेयर कीजिए। एंड अगर आपको ये पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे दिया गया है, ठीक है ना। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आज तेलंगाना अपना कौन सा स्थापना दिवस मना रहा है, ठीक है ना। तो तेलंगाना राज्य आज अपना कौन सा स्थापना दिवस मना रहा है? सिक्स्थ स्थापना दिवस मना रहा है। आज ही के दिन यानी 2 जून 2014 को यह आंध्र प्रदेश से अलग होकर उनतीसवां राज्य बना था तेलंगाना, ठीक है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है, उनतीसवां राज्य बना था, लेकिन अभी भारत में अगर पूछ लिया जाए कि कितने राज्य हैं तो अभी 28 राज्य हैं, ठीक है ना। और केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं? केंद्र शासित प्रदेश 8 है, 9 नहीं है, ठीक है ना। 8 कैसे है? क्योंकि दमन और दीव और दादरा नगर हवेली को एक कर दिया गया, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है, 2 जून 2014 को तेलंगाना की स्थापना हुई थी, उनतीसवां ये राज्य है, नवीनतम राज्य आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था। इसकी राजधानी कौन सी है? तो हैदराबाद है। मुख्यमंत्री है के चंद्रशेखर राव। जब से आंध्र प्रदेश बना है उसी टाइम से अभी तक के चंद्रशेखर राव ही इनके मुख्यमंत्री है। तो ये आपको इजी रहेगा कि फर्स्ट चीफ मिनिस्टर भी के चंद्रशेखर राव ही हैं तेलंगाना के। ओके, तेलंगाना के गवर्नर है तमिलिसाई सुंदरराजन। ओके, तो ये आपको तेलंगाना राज्य के बारे में मैंने आपको बेसिक डिटेल दी है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तेलंगाना राज्य कहाँ पर पड़ता है? तो ये जो भारत का ईस्टर्न कोस्ट है समुद्र में, जहां पर ये जो कोस्टल एरिया है वो आंध्र प्रदेश का है, उसके अंदर ये तेलंगाना राज्य पड़ता है, जिसके ऊपर और छत्तीसगढ़, इस और महाराष्ट्र, कर्नाटक, इस और उड़ीसा और इस और आंध्र प्रदेश, 5 स्टेट का बॉर्डर लगता है। तो ये सब मैं आपको जियोग्राफी में कभी ना कभी बता दूंगा, ठीक है ना। आज के लिए आपको इतना सब याद रखना है तेलंगाना राज्य के बारे में। सेकंड क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है, अभी कल ही की ये न्यूज है, हाल ही में किसने मेरा जीवन मेरा योग नाम से एक वीडियो ब्लॉगिंग प्रतियोगिता शुरू की है, ठीक है ना। मेरा जीवन मेरा योग ये किसने शुरू किया है? तो ये क्या है, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी ने, जिसमें आपको आप भी अपना 3 मिनट का वीडियो बनाकर भेज सकते हैं, जिसमें आप योग करना होगा, ठीक है ना। ये आपको याद रखना है, मेरा जीवन मेरा योग जो वीडियो ब्लॉगिंग प्रतियोगिता है ये नरेंद्र मोदी जी ने स्टार्ट की है, ठीक है ना। राजनाथ सिंह कौन है? रक्षा मंत्री। रामनाथ कोविंद जी कौन है? राष्ट्रपति, ठीक है ना। और थर्ड क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बड़ी शोक की खबर है, बॉलीवुड के मशहूर संगीतकार वाजिद खान का निधन हो गया, ठीक है ना। वाजिद खान काफी मशहूर संगीतकार थे, ठीक है ना, जिनका कल ही निधन हो गया, तो ये आपको याद रखना है, ओके।
चलिए चौथा क्वेश्चन कौन सा है? किस देश ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ संबंध समाप्त कर दिए हैं? ठीक है ना, तो किस देश ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ अपने सभी संबंध समाप्त कर दिए? पिछले काफी समय से अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप WHO को लगातार क्रिटिसाइज कर रहे थे कि इसने कोरोना वायरस को लेकर अपना रुख स्पष्ट नहीं किया और यह चीन का सपोर्ट किया इसने, तो इसी कारण से इसने इनके साथ संबंध समाप्त कर दिया, क्योंकि अमेरिका जो है WHO में सबसे ज्यादा फंडिंग देता है, तो पहले इसने WHO की फंडिंग पर भी रोक लगा दी थी और अभी इन्होंने WHO के साथ संबंध समाप्त कर दिए, ठीक है ना। तो अमेरिका की राजधानी कौन सी है? वॉशिंगटन डीसी है। अमेरिका का क्षेत्रफल अगर बात की जाए तो ये है, एंड अमेरिका के राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप। ओके, उसके बाद अलग जाए विश्व स्वास्थ्य संगठन की, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? स्विट्जरलैंड के जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी, तो ये भी आपको याद रखना है। मैंने पहले भी आपको एक वीडियो में बताया था विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में ये जानकारी। चलिए पांचवा क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो 1 जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस, ठीक है ना। 1 जून 1950 को दुनिया भर के इक्यावन देशों ने अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस मनाया था। उसके बाद से हर साल ये मनाया जाता है 1950 से, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है। उसके अलावा अगर आपने सामान्य ज्ञान 2020 की ई बुक नहीं खरीदी है, जिसमें विविध सामान्य ज्ञान, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय इतिहास, राजनीति विज्ञान, खेल, कंप्यूटर के बारे में शॉर्ट नोट्स दिए गए हैं, पूरा स्टैटिक्स जीके है, तो इस वीडियो, इस बुक के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए नीचे लिंक दिया है, जहां पर आप लोग क्लिक करके पूरी जानकारी पा सकते हैं। छठा क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट है, विश्व दुग्ध दिवस यानी वर्ल्ड मिल्क डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड मिल्क डे मनाया जाता है 1 जून को मनाया जाता है। ओके, कल था ये वर्ल्ड मिल्क डे, ये क्यों मनाता है, कैसे? तो विश्व दुग्ध दिवस संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ द्वारा स्थापित एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस है जो वैश्विक भोजन के रूप में दूध के महत्व को पहचानता है, ठीक है ना। 2001 के बाद ये हर साल मनाया जाता है। 2001 से ये 1 जून को मनाना शुरू हुआ हर साल। और 2020 की थीम क्या थी? Twentieth anniversary of world milk day, ठीक है ना। इस साल इसके 20 वर्ष पूरे हो गए, तो यही इसकी थीम थी, twentieth anniversary of world milk day. तो ये आपको याद रखना है। अब आप बात आई है खाद्य एवं कृषि संगठन की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1945 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये आज का आपका सवाल है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना कब हुई थी। ओके, चलिए सातवां क्वेश्चन कौन सा है? ट्राई ने नए नंबरिंग प्लानिंग में कितने अंकों के मोबाइल नंबर का सुझाव दिया है? तो नंबर का सुझाव दिया है इन्होंने। ट्राई में जो भी मोबाइल नंबर होते हैं अभी भी हमारे इतने ही हैं, दस अंकों के। अभी बीच में हुआ था कि ग्यारह नंबर के मोबाइल नंबर किए जाए ग्यारह अंकों के, लेकिन अभी ग्यारह अंकों को इसने ट्राई ने खारिज कर दिया और अभी दस नंबर का सुझाव दिया है, ठीक है ना। ट्राई क्या है तो भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण है, telecom regulatory authority of India. तो ये आपको याद रखना, भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण। इसके अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर जे शर्मा है। इसकी स्थापना हुई थी 20 फरवरी उन्नीस को। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। तो ये सब आपको ट्राई के बारे में इंपॉर्टेंट याद रखना है। Telecom regulatory authority of India, भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण, डॉक्टर जयेश शर्मा अध्यक्ष हैं। 20 फरवरी उन्नीस आपको याद रखना साल की इसकी स्थापना हुई थी और हेडक्वार्टर नई दिल्ली में। ओके, चलिए आठवां क्वेश्चन, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। उसके बाद मैं आपको आज का सवाल और कल के कल के सवाल का आंसर दूंगा। तो आप आज का क्वेश्चन कौन सा है लास्ट? हाल ही में प्रोजेक्ट के फोन समाचार में रहा, यह किस राज्य की परियोजना है? तो ये क्या है के फोन, ये पहले मैं आपको बताता हूँ। केरल राज्य की परियोजना है। इसका के फोन का मतलब क्या है? केरल फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क, ये इसका फुल फॉर्म है। शॉर्ट फॉर्म इस योजना का नाम है के फोन। ओके, के फोन परियोजना, केरल फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क। इसके तहत इस साल के अंत तक पूरे राज्य को सभी घरों और कार्यालयों को ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क से जोड़ने का टारगेट है इस योजना के तहत। तो ये केरल सरकार की योजना है जिसे इस साल के एंड तक इसको पूरा करना है, ठीक है ना। के फोन का यही मतलब है। ओके, चलिए कल के क्वेश्चन का मैं आंसर देता हूं। कल मैंने कौन सा क्वेश्चन पूछा था? अर्जुन पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी? ये क्यों पूछा था? क्योंकि बीसीसीआई ने अर्जुन अवार्ड के लिए ईशांत शर्मा, दीप्ति शर्मा और शिखर धवन का नाम भेजा था और उसके अलावा राजीव गांधी नाम खेल रत्न पुरस्कार के लिए रोहित शर्मा का नाम भेजा था, ठीक है ना। तो अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? 1961 में इसकी शुरुआत हुई थी, ये आपको याद रखना, ठीक है ना। आज का क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इजी है, इससे ज्यादा इजी कोई क्वेश्चन ही नहीं होगा अगर आपने सही से पढ़ा होगा। खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। सब लोग कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर आंसर दीजिए एंड ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए एंड डेली क्विज के लिए आप लोग एग्जाम तक का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फिर आप लोग टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं एग्जाम तक हिंदी। ओके, ये इसका यूआरएल है, तो आप लोग ज्वाइन जरूर कर लीजिए। ओके, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।